हेलो दोस्तों, आज excel का टॉपिक बहुत ही मज़ेदार होने वाला है, इसलिए वीडियो को पूरा अंत तक देखें, वीडियो को स्किप ना करें, क्योंकि आज जो हम लोग excel में पढ़ने जा रहे हैं वो है logical formula, जो कि बहुत ही उपयोगी फार्मूला है। इसमें हम लोग आज पढ़ेंगे इफ़ और if and का फार्मूला, ठीक है। तो अंत तक बने रहिए, वीडियो को पूरा देखिए, और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर करना ना भूलें, और कमेंट तो ज़रूर से करें, ठीक है। तो वीडियो चालू करने से पहले मैं राजीव कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल राज टाइपिंग सेंटर में। तो आज हम बात करेंगे logical formula के बारे में। तो देखिए यहाँ पे मैंने, अ, डेटा बना के रखा है, जिसमें कि आज हम लोग सीखेंगे creating school annual marksheet in Excel, है ना। excel में स्कूल का जो एनुअल मार्कशीट है उसको बनाना सीखेंगे। तो देखिए यहाँ पे रोल नंबर लिखा हुआ है और यहाँ नाम लिखा हुआ है और यहाँ फुल मार्क्स है, यानी कि 500 जो है वो फुल मार्क्स है, और यहाँ देखिए ऑब्टेन मार्क्स है और सारे सब्जेक्ट वाइज दिए हुए हैं, मैथ का, इंग्लिश का, हिंदी का, साइंस का और सोशल साइंस का। तो हमको क्या करना है, ऑब्टेन मार्क्स का टोटल निकालना है, ठीक है। तो जैसा कि टोटल मार्क्स निकालने के लिए हम लोग पहले पढ़ चुके हैं, तो यहाँ पे टोटल निकालना है मतलब कि इसको जोड़ना है, और जोड़ने के लिए हम लोग कौन सा फार्मूला इस्तेमाल करते हैं, सम का, ठीक है। तो यहाँ हम इक्वल का साइन देंगे और सम लिखेंगे, ब्रैकेट ओपन करेंगे और ऑब्टेन मार्क्स का सेल रेंज दिखाएंगे, देन प्रेस इंटर और सभी में फार्मूला कॉपी कर देंगे, ठीक है। अब हमको परसेंटेज निकालना है, तो देखिए, अ, मार्क्स में जो परसेंटेज निकालने का फार्मूला होता है वो होता है obtain marks into hundred divided full marks, है ना। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे, चलिए मैं जूम कर देता हूँ थोड़ा। तो यहाँ लिखेंगे हम लोग इक्वल का साइन देंगे, ऑब्टेन मार्क्स का सेल दिखाएंगे into hundred divided full marks जो कि 500 का है, देन प्रेस इंटर। अब इस पूरे को हम कॉपी कर देंगे। अब यहाँ डिवीज़न निकालना है, ठीक है। तो डिवीज़न निकालने के लिए आपको कंडीशन की तरफ चलना होगा। तो देखिए यहाँ कंडीशन दिया हुआ है, तो पहला वाला जो कंडीशन है देखिए वो है कि यदि बच्चा 60% के बराबर या 60% से ऊपर लाए तो वो क्या हो जाएगा, फर्स्ट डिवीजन करेगा। सेकंड वाला जो मेरा कंडीशन है वो है कि बच्चा यदि 45% के बराबर या 45% से ऊपर लाएगा तो वो सेकंड डिवीजन हो जाएगा। और अगर थर्ड कंडीशन जो है वो है कि 30% के, आ, बराबर हो या 30% से ऊपर हो तो बच्चा थर्ड डिवीज़न करेगा, और लेस देन 30% यानी 30% से नीचे लाएगा तो वो फेल हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे यदि, यदि जैसा शब्द आ गया, तो यदि का इंग्लिश होता है इफ़, तो इफ़ मतलब यानी इफ़ का हो गया मतलब कंडीशन, है ना। तो यहाँ पे हम लोग कंडीशन को पुट करेंगे। पुट करने के लिए यहाँ पे फॉर्मूला लिखेंगे चलिए जूम कर देते हैं, इक्वल टू इफ, और पहला लॉजिक टेक्स्ट है आ, मेरा कि यदि बच्चा 60 परसेंट के बराबर या 60 परसेंट से ऊपर लाए, ठीक है, तो 60 परसेंट, तो यहाँ परसेंट वाला सेल एड्रेस दिखाना है, is equal to greater than 60, ठीक है। और आपको ध्यान रखना है, आप नोट करके लिख लीजिए कि किसी भी कंडीशन को लिखने के लिए हम लोग डबल इन्वर्टेड कॉमा का इस्तेमाल करते हैं। मेरे सेंटर में भी बच्चे क्या करते हैं कि सिंगल इन्वर्टेड कॉमा को दो बार प्रेस करते हैं, तो आप दो बार प्रेस करेंगे तो वो नहीं लेगा, वैल्यू गलत दिखाएगा, यानी फॉर्मूला लेगा ही नहीं। तो आपको क्या करना है, डबल इन्वर्टेड कॉमा प्रेस करना है, ठीक है। तो डबल इन्वर्टेड कॉमा देना है, और जैसा कि पहला वाला कंडीशन था फर्स्ट डबल इन्वर्टेड कॉमा से इसको क्लोज करना है, उसके बाद कॉमा देना है, ठीक है। तो पहला कंडीशन यहाँ पे लिखा चुका है। अब दूसरा जो कंडीशन था वो लिखेंगे, तो उसके लिए आपको इफ का फॉर्मूला यहाँ लगाना है फिर से, if bracket open logical test, यानी कि लड़का साठ percent sorry forty five percent is equal to greater than forty five, तो हो जाएगा क्या, सेकेंड डिवीजन। अब थर्ड वाला कंडीशन अप्लाई करेंगे तो फिर से यहाँ लिखेंगे इफ ब्रैकेट ओपन, यदि लड़का यानी कि परसेंट वाला यहाँ पर सेल दिखाएँगे is equal to greater than thirty, तो लड़का क्या हो जाएगा, थर्ड डिवीजन करेगा। और लेस देन यानी कि जब तीस परसेंट से नीचे लाएगा तो लड़का क्या करेगा, फेल हो जाएगा। तो यहाँ लिख देंगे फेल। और अब कंडीशन बंद करेंगे यहाँ पे ब्रैकेट ब्रैकेट ब्रैकेट, है ना, तीनों कंडीशन के लिए तीन ब्रैकेट देंगे। तो देखिए यहाँ पे लड़का जो है वो फर्स्ट डिवीजन आ चुका है। अब इसी फॉर्मूला को हम लोग कॉपी कर देंगे, तो यहाँ मेरा देखिए डिवीजन निकल चुका है। अब हमको रैंक निकालना है, तो रैंक का जो फॉर्मूला होता है वो रैंक ही होता है, है ना। तो रैंक का फॉर्मूला यहाँ पे अप्लाई करते हैं, तो यहाँ हम लोग लिखेंगे इक्वल और रैंक ब्रैकेट ओपन करेंगे और कह रहा है नंबर दिखाने के लिए, यानी कि ऑब्टेन मार्क्स वाला सेल दिखाने के लिए, ठीक है। तो यहाँ ऑब्टेन मार्क्स वाला हम लोग सेल दिखा देंगे। उसके बाद कहता है रेफरेंस ऑर्डर, यानी कि जितने बच्चे आपके पास हैं उन सभी का जो ऑब्टेन मार्क्स का नंबर है वो सारा यहाँ दिखाना है, यानी कि उसका पूरा रेंज दिखाना है। तो यहाँ पे हम लोग पूरा रेफरेंस ऑर्डर दिखा देंगे। उसके बाद इस फॉर्मूला को जो देख रहे हैं ग्रीन कलर से लिखा हुआ है, है ना, उसको लॉक करना है, ठीक है। तो और लॉक करने के लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं F4 बटन का। आप कीबोर्ड में पढ़े होंगे फंक्शन बटन, तो F4 बटन को आपको प्रेस करना है। जैसे ही आप बटन को प्रेस करेंगे तो फॉर्मूला आपका लॉक यानी फ्रिज हो चुका है। अब आपको प्रेस करना है इंटर।
उसके बाद इसी फार्मूला को आपको कॉपी कर देना है। तो कॉपी करने के लिए या तो आप जब यहाँ पे प्लस का साइन बदले तो ड्रैग कर सकते हैं, या फिर यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे तो भी फॉर्मूला आपका कॉपी हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ देखिए, यहाँ सारे बच्चे सभी सब्जेक्ट में पास हैं। चलिए किसी एक सब्जेक्ट में बच्चे को फेल कर देते हैं यहाँ पे, है ना, ट्वेंटी कर देते हैं। अब यहाँ देखिए तो भी सेकंड डिवीजन ये कर रहा है, लेकिन ये यहाँ पे फेल हो चुका है, है ना, पार्टिकुलर सब्जेक्ट में। तो जब पार्टिकुलर सब्जेक्ट में यानी अलग-अलग सब्जेक्ट में हमको पास फेल दिखाना है, ठीक है, तो हम लोग फॉर्मूला का इस्तेमाल करेंगे इफ और एंड, ठीक है। तो इफ और एंड का फॉर्मूला हम लोग यहाँ पे अप्लाई करते हैं। तो उसके लिए हमको करना है इक्वल का साइन देना है, उसके बाद इफ देना है, फिर ब्रैकेट ओपन करेंगे, फिर लगाएँगे हम लोग एंड, है ना, उसके बाद ब्रैकेट को ओपन करें। अब कह रहा है यहाँ पर लॉजिकल वन देने के लिए, तो लॉजिकल वन में क्या देंगे, सारा कंडीशन वही हो जाएगा जो पास मार्क का है, है ना, तीस परसेंट के बराबर या तीस परसेंट से ऊपर लाएगा तभी बच्चा पास करेगा, है ना। तो यहाँ पे हम लोग क्या लिख देंगे, मैथ वाला सब्जेक्ट का सेल दिखाएँगे is equal to greater than तीस, है ना। इसी तरह बारी बारी सभी सब्जेक्ट का दिखाना है, ठीक है, is equal to greater than thirty, फिर हिंदी का दिखा देना है is equal to greater than thirty, science का is equal to greater than thirty, फिर सोशल साइंस का is equal to greater than thirty, है ना। ये मेरा लास्ट हो गया, पाँचों सब्जेक्ट का हो गया। इसके बाद इसको हम लोग ब्रैकेट से क्लोज करेंगे, उसके बाद कॉमा देंगे। अब यहाँ पे कंडीशन अप्लाई करेंगे कि लड़का यदि तीस के बराबर या तीस से ऊपर लाए तो क्या करेगा, पास, और नहीं तो फेल, है ना। तो डबल इन्वर्टेड कॉमा देंगे और यहाँ लिखेंगे पास, डबल इन्वर्टेड कॉमा और फेल, और यहाँ पर मेरा पास हो चुका है। अब इसी फार्मूला को कॉपी कर देंगे। अब देखिए जो यहाँ पे बीस लाया था वो क्या हो गया, फेल हो गया। चलिए इसको भी हम लोग कर देते हैं ट्वेंटी फाइव, देखिए वहाँ फेल हो गया। अब यहाँ मान लीजिए इसको हम पास करा देते हैं तो देखिए वहाँ पास हो गया, ठीक है। तो मेरे ख्याल से समझ गए होंगे कि किस तरह से आपको फॉर्मूला अप्लाई करना है। चलिए तो नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं जो कि है creating school fee details in M S Excel, है ना। स्कूल का जो फी डिटेल्स है उसके बारे में।
ठीक है। तो देखिए यहाँ पर क्या करना है, जैसे कि यहाँ देखिए स्टूडेंट नेम दिया हुआ है, फादर्स नेम दिया हुआ है, क्लास दिया हुआ है, है ना, मंथ दिया हुआ है, यहाँ टोटल फी दिया हुआ है। और टोटल फी आपको जब इंस्टॉलमेंट सिस्टम में है तो आप इंस्टॉलमेंट में पे कर सकते हैं इसको, है ना। फर्स्ट इंस्टॉलमेंट है, सेकंड इंस्टॉलमेंट और थर्ड इंस्टॉलमेंट, यानी कि तीन इंस्टॉलमेंट में आप इसको पे कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपको क्या करना होगा, यहाँ देखिए टोटल पेमेंट है, है ना। तो टोटल पेमेंट में क्या हो जाएगा, फर्स्ट पेमेंट, सेकंड पेमेंट और थर्ड पेमेंट, ये तीनों को हम लोग जोड़ेंगे। और जोड़ने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इक्वल टू सम का फॉर्मूला लगाते हैं, ब्रैकेट ओपन करेंगे और यहाँ तीनों का रेंज दिखाएंगे, ब्रैकेट क्लोज करना है और अब जो जीरो आया है उसी को यहाँ कॉपी कर देना है, ठीक है। अब कहता है ड्यूज पेमेंट, है ना। तो ड्यूज पेमेंट क्या हो जाएगा, यानी कि total fee minus total payment, है ना। तो यहाँ पर हो जाएगा इक्वल टोटल फी का सेल दिखाएंगे माइनस टोटल पेमेंट वाला सेल दिखाएंगे और इंटर प्रेस करेंगे। अब यहाँ रिमार्क्स हो जाएगा क्या कि रिमार्क्स में आ जाएगा कंडीशन कि यदि बच्चे के पास ड्यूज बैलेंस जीरो है तो हमको दिखाओ नो ड्यूज और नहीं तो दिखाओ ड्यूज, है ना। तो उससे पहले हम लोग यहाँ क्या करेंगे कि फॉर्मूला तो हम लोग पुट कर चुके हैं, अब रिमार्क्स का भी फॉर्मूला यहाँ पे हम लोग लगा देते हैं, उसके बाद पेमेंट डालेंगे इसमें, ठीक है। तो रिमार्क्स में आपको लिखना है इक्वल और इफ लगाना है, ब्रैकेट ओपन करना है और कंडीशन क्या था कि ड्यूज बैलेंस बराबर जीरो, तो ड्यूज बैलेंस यानी ड्यूज पेमेंट ये है, है ना। तो ड्यूज बैलेंस अगर जीरो के बराबर होगा, ठीक है, तो नो ड्यूज लिखाएगा, है ना। तो इस डबल इन्वर्टेड कॉमा देना है और यहाँ नो ड्यूज लिख देना है। और यदि जीरो के बराबर यानी कि उसके पास पैसा बचा हुआ होगा तो यहाँ क्या दिखाना है, ड्यूज, ठीक है। इंटर प्रेस करेंगे। अब देखिए सभी के पास ड्यूज दिखा रहा है, इसीलिए कि अभी तक किसी बच्चे ने पेमेंट किया ही नहीं है, ठीक है। तो इस तरह से आपको पहले क्या करना है, फॉर्मूला लगा के रख लेना है, ठीक है। अब यहाँ पर जैसे ही बच्चा मान लीजिए जमा किया पहला पेमेंट फाइव हंड्रेड रुपीज़, है ना, आ, मोहन जमा किया मान लीजिए वन थाउजेंड रुपीज़, सोहन जमा किया fifteen hundred, Yasmin five hundred, Rahul one thousand rupee, Rani five hundred. तो देखिए जैसे ही आप यहाँ पर पेमेंट ये करेंगे, यहाँ पर देखिए सारा बदलाव हो चु हो रहा है। अब सेकंड पेमेंट मान लीजिए राम ने नहीं किया, मोहन ने सेकंड पेमेंट किया है फाइव हंड्रेड, इसने सेकंड पेमेंट किया वन थाउज़ेंड रुपी, यास्मीन भी वन थाउज़ेंड रुपी, राहुल ने सेकंड पेमेंट नहीं किया है, रानी ने वन थाउज़ेंड पेमेंट किया। अब यहाँ देखिए थर्ड पेमेंट की बात आती है तो थर्ड पेमेंट में इसने पंद्रह सौ पे किया और कुणाल सॉरी मोहन ने वन थाउज़ेंड रुपी, इसने भी फाइव हंड्रेड पे किया, इसने फिफ्टीन हंड्रेड किया, इसने फाइव हंड्रेड किया। अब देखिए यहाँ पर टोटल पेमेंट यहाँ पर आ रहा है, ठीक है। अब यहाँ देखिए ड्यूज़ बैलेंस जो है वो दिखा रहा है कि ड्यूज़ बैलेंस इतना बच रहा है और यहाँ पर रिमार्क्स भी आपका आ गया कि देखिए इसके पास 500 बच गया तो यहाँ ड्यूज़ हो गया, इसके पास ज़ीरो है तो नो ड्यूज़, इसके पास भी ज़ीरो है तो नो ड्यूज़, है ना, जिसके पास 500 बचा हुआ है ड्यूज़। तो इस तरह से आप कि, आ, स्कूल का फ़ी डिटेल्स भी बना सकते हैं, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, तो इसका प्रैक्टिस कीजिए, है ना, पढ़िए पढ़ाइए। तब तक के लिए धन्यवाद।